हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। Welcome back to my YouTube channel. अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे भी सब बहुत अच्छे हैं। जहाँ मेरी आंटी लास्ट वीडियो में मक्खन बना रही थी, उसके बाद का ही टाइम था। यहाँ पे मेरे नोनू की फुप्पो आई हुई थी, उसके लिए बहुत सारी चीज़ें लेकर और हमारे मियाँ जी के लिए और मेरे लिए कुछ लेकर, वो मैं बताऊँगी बाद में कि क्या लाई थी। तो बस ये उसके साथ जाने के लिए ज़िद करने लगा कि मैं चलूँगा आपके साथ घर, और वो लेने भी आई थी क्योंकि रियाज़ के जो बड़े वाले भाई हैं ना, वो बुला रहे थे इसके साथ खेलने के लिए। तो मेरे से ना नोनू का ना डॉगी टूट गया था, तो वही रो रहा था कि मम्मा ने मेरा डॉगी तोड़ दिया। मैं उसको दिखा रही थी, मैंने कहा बाबू कुछ नहीं हुआ, छोटा सा ही है बस। तो वही लेकर जा रहा था कि मम्मा ने इसको चोट मार दी। यहाँ मुझे बाय कर रहा था, थोड़ी देर के लिए गया था और वापसी भी आ गया। यहाँ पे मेरे लिए वीडियो देख रहा था कि मम्मा यूट्यूब पे आ क्या रही है। <laughs> रियाज़ को आने में देर हो जाती ना, इसी वजह से वो जल्दी छोड़कर चली गई थी। तो यहाँ पे ना मैंने पापा से, पापा को शाम के टाइम मैंने कॉल करी थी कि पापा सब्ज़ी नहीं है, सब्ज़ी ला देना। तो मैं ये आपको ना अपना डोंगा टूटा हुआ दिखा रही थी। तो बस मेरे को ना भिंडी खाने का बहुत ज़्यादा मन था, तो मैंने पापा को बोल दिया था। पापा कहने लगे चल ठीक है मैं ला कर दे दूँगा। रियाज से मैं कुछ मंगवाती हूँ, ला कर तो देते हैं, लेकिन वो ना इतनी कॉस्टली चीज़ लेकर आएंगे। जो भिंडी है बीस या तीस रुपए किलो मिल रही होगी ना, वो चालीस या पचास लेकर आते हैं। इसलिए मैं उनसे कुछ बोलती ही नहीं हूँ। अगर मुझे कुछ सब्ज़ी या कुछ चाहिए होता है ना तो मैं पापा को फ़ोन कर देती हूँ, क्योंकि पापा की जॉब यहीं मेरे घर के पास ही करते हैं, तो वो वहीं से लेकर मुझे देकर चले जाते हैं जब वो घर जाते हैं उससे पहले। तो मैंने बोला तो भिंडी था, लेकिन पापा को लगा कि खीरे भी देने चाहिए, तो बस उन्होंने, उनको पता है मुझे सलाद का बहुत ज़्यादा शौक़ है और रियाज़ को भी शौक़ है, तो बस वो भिंडी के साथ साथ खीरे भी देकर चले गए थे। यहाँ मेरी फ्रेंड है, उसके बेटे की ना फीडर घर पर ही रह गई थी और ये उसके कवर था, तो मुझे, मैं फीडर धो के तो रख रही थी, मैंने सोचा साथ साथ ना ये कवर भी धो के रख देती हूँ, तो बस उसका कवर धोकर और सुखाने के लिए वहीं टांग दिया था मैंने। उसके बाद मुझे रोटी का रुमाल भी गंदा सा लग रहा था, दो चार दिन बाद ना मैं धोती रहती हूँ, क्योंकि ना फिर ना स्मेल सी आने लग जाती है रोटी या पराठे रखती हूँ तो मैं। बस वो भी फटाफट फटाफट धो रही थी मैं, मन का जल्दी से इसको भी धो देती हूँ और इसको भी ना यहीं सुखा देती हूँ। मैं ये रोटी के रुमाल को ना कहीं किसी और जगह नहीं सुखाती क्योंकि मेरा मन नहीं मानता, तो वहीं ना बर्तनों का स्टैंड है उसी के ऊपर ही जगह है एक छोटी सी, वहीं डाल देती हूँ। उसके बाद ये थोड़े बहुत बर्तन पड़े हुए थे दो चार, मन का लाओ यार लगे हाथों जहाँ इतना काम कर रही हूँ, यहाँ खड़ी हूँ सिंक के पास, तो हाथ की हाथ ये दो चार बर्तन भी धो देती हूँ, क्योंकि जल्दी जल्दी धो दो ना तो फिर अपने ऊपर ना इतना काम नहीं पड़ता, थोड़ा बहुत ही रहता है। तो ये मेरी सब्जियाँ धुल गई थी, मेरी सिंक भी साफ़ हो गई थी। ये आया था रियाज़ के घर से खाना। <laughs> हम दोनों के लिए कोरमा आया था घर से, आज उनकी मम्मी ने कोरमा बनाया था तो भिजवा दिया था उन्होंने। ये घर का थोड़ा बहुत सामान था जो ख़त्म हो रहा था।
वैसे तो महीने का राशन आता है, लेकिन फिर भी वो महीने के बाद जो ख़त्म हो जाता है ना लास्ट में थोड़ा बहुत तो वही था, मैंने वो लिस्ट सब लिख कर दे दिया था। ये मैं लस्सी भी दिखा रही थी आपको, यहाँ रियाज के लिए रोटियाँ बन रही थी। यार वैसे तो वो पराठे खाते हैं, लेकिन इत्तेफाक से मैं उस दिन भूल गई और उनके लिए रोटियाँ बनाने लग गई। बस तीन तीन ही बनाती हूँ, उसमें भी वो दो या ढाई रोटी खाते हैं, इससे ज़्यादा वो खाना ही नहीं खाते, पता नहीं क्यों। एक तो सारा दिन वैसे भी कुछ नहीं खाते और रात को भी अगर मैं उनको कुछ बोलूँगी, कितनी भी टेस्टी उनकी पसंद की सब्ज़ी बन जाएगी तो वो दो ढाई बस ज़्यादा से ज़्यादा, तीन मैं फिर भी बना देती हूँ कि अगर भूख लगे तो इंसान खा ले। ये मेरी रोटियाँ गर्मा गर्म तैयार हो रही हैं फूल फूल के, चारों तरफ से मुझे सेकनी पड़ती है, नहीं तो अगर कहीं से भी कच्ची रह जाती है ना तो मेरे को बोलते थे तूने रोटी कच्ची छोड़ दी यहाँ से। फिर थोड़ी देर बाद ही nonu के daddy घर पर आ गए थे, तो वो जब भी अपने daddy के लिए गेट खोलने जाता है ना तो सैनिटाइज़र ज़रूर लेकर जाता है, उनसे सारी चीज़ें नीचे रखवाएगा कि daddy ये भी रखो ये भी रखो। बेशक से इसको प्रेस करना नहीं आता, इससे दबता नहीं है, लेकिन फिर भी कहेगा daddy sanitise करो, daddy sanitise करो। तो वही उसको कह रहे थे कि बाबू तेज़ की करो, तेज़ की करो। फिर भी लेकिन उस बच्चे से दो चार बूंदी गिरी, ज़्यादा आया नहीं था। वो अच्छे से अपने daddy को हैंड सैनिटाइज़ करवा रहा था। उसके बाद उसके daddy उसको करवा रहे थे। हालांकि बाबू तो बार बार पानी में जाता ही रहता है, लेकिन फिर भी उसके daddy ने उसको करवाया ना तो एक आध बूंद उसकी आंख में चली गई थी शायद। ये लोग ऊपर जा रहे थे तो मैं इन, इनकी वीडियो बना रही थी। इनसे ना मैंने अंडे मंगवाए थे क्योंकि मेरे nonu को माशाल्लाह से अंडे खाने का शौक़ है और सुबह शाम मैं उसको दे ही देती हूँ मोस्टली टाइम, कभी बॉयल करके, कभी उसको नॉर्मल सा नमक अंडा, अंडे में नमक डाल के ऑमलेट बना देती हूँ उसको। तो बस उसी के लिए अंडे मंगवाए थे मैंने, तो अच्छे से धो धो के उसको एक बॉक्स में रख रही थी मैं। मेरे पास ना जो फ्रिज वाली होती है ना वो ट्रेन पता नहीं कहाँ चली गई, मुझे खुद याद नहीं है कि कहाँ चली गई थी। तो बाइक पे लटका कर लाए थे ना अंडे, तो तीन चार अंडे ना क्रैक हो गए थे, ये मैं दिखा रही थी। इतना अफसोस हुआ ना मुझे, एक अंडा तो बिल्कुल ही फूट गया था, ये भी टूट रहा था, और जो पहले धो के रखे थे उसमें से भी एक आधा टूटा हुआ था। फिर मैंने वही जल्दी जल्दी बनाकर nonu को खिला दिए थे। यहाँ पे nonu और uske daddy ki masti चल रही थी। मस्ती क्या, दोनों नहा रहे थे। uske daddy को नहाना होता है तो साथ में उसको भी नहाना है, चाहे वो दिन में चार बार नहा ले, लेकिन वो तब भी नहाएगा जब उसको daddy को नहाना है। ये बेटा जी ना मेरा खुद कम नहाता है, अपने daddy को ज़्यादा नहीं नहाता है। अपने ऊपर पानी नहीं डालेगा, अपने daddy के ऊपर पानी डालेगा बार बार, उनको परेशान करता है बस नहाते हुए।
ये सुबह सुबह मॉर्निंग का टाइम हो रहा था। ये एक रात पहले जो हमारे यहाँ बारिश हुई थी ना, उसके बाद माशाल्लाह हम मेरे जो ये मैंने गमले लगा रखे थे, इतने प्यारे लग रहे थे, ग्रीन ग्रीन। मतलब जब से बारिश हो रही है ना, जब से मेरे गमलों की ना मज़े ही मज़े हैं, क्योंकि इतना मैं वैसे पानी डालती हूँ ना, उसमें इन पे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता। जो बरसात वाला पानी होता है ना और इन पे जो फूल खिलते हैं वो ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो ये मैं अपने फूल दिखा रही थी अपने गमलों पे, ये साइड में सारे पत्ते सूख रहे थे। एक ये मेरा छोटू सा छोटू सा गमला <laughs> इसको मैं किचन में लगाती हूँ, लेकिन धूप के लिए बाहर भी रख देती हूँ। रात को मेरा नूनू यहाँ पे इस वाले रूम में खेल रहा था, तो बस मैं वही दिखा रही थी कि इसने नूनू ने कमरे का क्या हाल करा था। <laughs> ये पड़े थे मेरे कपड़े, और मेरे सोने के बाद इन्होंने नोनू को दूध दिया होगा, तो देखो डोंगा कैसा जला दिया इन्होंने, सारा बर्तन पड़े इन्होंने जो खाना वाना खाया होगा। यहाँ मुझे डांट रहे थे, लाइट बंद कर दे यार, क्यों परेशान कर रही है। <laughs> बस नोनू और उसके डैडी सो रहे थे, मुझसे कह रहे चल अपना फ़ोन बंद कर सोने दे। ये लोग तो सो रहे थे अपना आराम से, और मैं यहाँ वही नौकरानी वाले का <laughs> नहीं नहीं यार, ये सब तो घर के काम है, इन सब यही सब करती हूँ ना जब भी घर में टाइम पास होता है, नहीं तो सारा दिन और घर में हम लोग करें क्या, मुझे तो समझ ही नहीं आता। हम दो लोग तीन लोग तो सारे हैं, इतनी जल्दी जल्दी काम होता है, जल्दी से झाड़ू पोछा लगाया, बर्तन धोए, थोड़ा सा खाना बनाया और बैठ जाओ। अब सर पकड़ के यार अब क्या करूँ, कैसे टाइम पास करूँ, कुछ समझ ही नहीं आता यार टाइम पास करने के लिए। आप लोगों के साथ भी ऐसे ही होता होगा ना। अब बस मेरा जो सारा दिन निकल जाता है ना वो नोनू के साथ निकल जाता है, कभी नोनू का ये कभी नोनू का वो, बस सारा दिन ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ऐसे कट जाता है।
किसकी है? मेरा है, मेरा है। Thank you. अरे वाह, thank you. और ये मम्मा का, मम्मा खा ले, दे दो ना। सब ले लोगे आप? हाँ जी। कहाँ है? अरे बाप रे बाप, कहाँ से लाए हो ये? कहाँ से? क्या करोगे इसका? क्या करोगे? ऐसे मारोगे? किसके मारोगे? किसके मारोगे आप? चोट लग जाएगी आपके। बेटा फिंगर निकालो, फिंगर निकालो जल्दी से। गंदी बात।
ए गंदा बच्चा। सब nonu को ना गंदा बोलेंगे फिर, ठीक है? गंदा बोलेंगे सब nonu को। दिखाओ, दिखाओ, दिखाओ। ये क्या मिलता है इसमें? कुछ आता है? कुछ आता है इसमें?
उसके थोड़ी देर बाद ही nonu को भूख लगने लगी थी, तो मैंने ना उसके लिए आज चने की दाल की खिचड़ी बनानी थी, इसलिए भिगो के रख दी थी चने की दाल भी और चावल भी। nonu को तो क्या मतलब nonu की आड़ में मेरे खाने का मन था चने की दाल की खिचड़ी, तो बस मैं वही उसकी तैयारियां कर रही थी। इधर मेरी खिचड़ी रेडी हो रही थी और इधर मैं अपने लिए चटनी बना रही थी, क्योंकि मेरे से प्लेन तो खाई नहीं जाती, प्लेन तो मैं nonu को खिला दूंगी, अपने लिए मैं चटनी बना रही थी वो नॉर्मल टमाटर वाली। हम्म, इसमें बस एक टमाटर, सूखी लाल मिर्च, नमक, ज़ीरा और लहसुन, बस इतना ही जाना था। और इसको बस पानी, थोड़ा सा पानी डाल के, वैसे तो टमाटर अपना पानी छोड़ेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के इसको बस चटनी बन जाएगी मेरी। यहाँ पे साइड में मसाला हो गया था रेडी। उसके बाद मैं चने की दाल डाल दूँगी। पहले भिगो के तो रखी हुई थी, लेकिन पहले ना चने की दाल को ना मैं बॉईल कर लूँगी अच्छे से, सीटी लगा दूँगी एक दो, ताकि ना कच्ची ना रहे बिल्कुल भी, अच्छे से गल जाए। तो बस ये थोड़ा सा पानी डाल के ना एक सीटी आने के लिए ना मैं इसको प्रेशर कर दूँगी। ये पानी बॉयल हो रहा है और उसके बाद मैंने इसमें लगा दिया ढक्कन। यहाँ पे मेरी दाल बॉयल हो चुकी थी अच्छे से। उसके बाद मैं इसके अंदर चावल डाल दूँगी जो मैंने भिगो के रखे हुए थे, वो वाले चावल। बस वो चावल डालने के बाद मैं नमक टेस्ट करूँगी कि नमक है सही है या कम या ज़्यादा, जो भी था। बस ये हमारी बन के हो जाएगी चने की दाल रेडी। फिर रात हो गई थी, मैं कपड़े धो के भूल गई थी nonu के। फिर मैंने थोड़ा शाम का टाइम था, हाँ, फिर मैंने nonu के यहाँ पे कपड़े सुखाने के लिए डाल दिए थे। यहीं पे मैं अपना व्लॉग का एंड करती हूँ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। दुआओं में हमेशा याद रखना, अपना ख्याल रखना। अल्लाह हाफ़िज़।